Hello friends, welcome to my YouTube channel online website. दोस्तों, भारत की राज्य व्यवस्था में संवैधानिक ढांचा यानी कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में आज हम लोग बात करेंगे सेकेंड चैप्टर यानी संविधान का निर्माण यानी मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में। बात करते हैं संविधान सभा की मांग। भारत में संविधान सभा के गठन का विचार वर्ष 1934 में पहली बार एम एन रॉय ने रखा। रॉय भारत में वामपंथी आंदोलन के प्रखर नेता थे। 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार भारत के संविधान के निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने घोषणा की कि कि स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनी गई संविधान सभा के द्वारा किया जाएगा और इसमें कोई भी बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। नेहरू की इस मांग को अंततः ब्रिटिश सरकार ने सैद्धांतिक रूप से स्वीकार कर लिया और इसे सन 1940 के अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। सन 1942 में ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट मंत्री सर स्टैफोर्ड क्रिप्स ब्रिटिश मंत्रिमंडल के सदस्य एक स्वतंत्र संविधान के निर्माण के लिए ब्रिटिश सरकार के एक प्रारूप प्रस्ताव के साथ भारत आए। इस संविधान को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अपनाया जाता था। क्रिप्स प्रस्ताव को मुस्लिम लीग ने अस्वीकार कर दिया। मुस्लिम लीग की मांग थी कि भारत को दो स्वायत्त हिस्सों में बांट दिया जाए, जिनकी अपनी अपनी संविधान भाषाएँ सभाएँ हों। अतः अंततः भारत में एक कैबिनेट मिशन की को भेजा गया। इस मिशन ने दो संविधान सभाओं की मांग को ठुकरा दिया, लेकिन उसने ऐसी संविधान सभा के निर्माण की योजना सामने रखी जिसने मुस्लिम लीग को काफ़ी हद तक संतुष्ट कर दिया। संविधान सभा का गठन। कैबिनेट मिशन योजना द्वारा सुझाए गए प्रस्तावों के तहत नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ। योजना की विशेषताएं थी। पहला, संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या 389 होनी थी। इनमें से 296 सीटें ब्रिटिश भारत और 93 सीटें देसी रियासतों को आवंटित की जानी थी। ब्रिटिश भारत को आवंटित की गई 296 सीटों में 292 सदस्यों का चयन 11 गवर्नरों के प्रांतों और चार का चयन मुख्य आयुक्तों के प्रांतों प्रत्येक में से एक से किया जाना था। हर प्रांत व देशी रियासतों अथवा छोटे राज्यों के मामले में इस राज्यों के समूह की उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटें आवंटित की जानी थी। मोटे तौर पर कहा जाए कि जो प्रत्येक 10 लाख लोगों पर एक सीट आवंटित की जानी थी। तीसरा, प्रत्येक ब्रिटिश प्रांत को आवंटित की गई सीटों का निर्धारण तीन प्रमुख समुदायों के बीच उनकी जनसंख्या के अनुपात में किया जाना था। ये तीन समुदाय थे, मुस्लिम, सिख व सामान्य। मुस्लिम और सिख को छोड़कर। चौथा पॉइंट, प्रत्येक समुदाय के प्रतिनिधियों का चुनाव प्रांतीय असेंबली में उस समुदाय के सदस्यों द्वारा किया जाना था और एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से समानुपातिक प्रतिनिधित्व तरीके से मतदान किया जाना था। देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का चयन रियासतों के प्रमुख द्वारा किया जाना था। अतः यह स्पष्ट था कि संविधान सभा आंशिक रूप से चुनी जा हुई और आंशिक रूप से नामांकित निकाय थी। इसके अलावा सदस्यों का चयन अप्रत्यक्ष रूप से प्रांतीय व्यवस्थापिका के सदस्यों द्वारा किया जाना था, जिनका चुनाव एक सीमित मताधिकार के आधार पर किया गया था। संविधान सभा के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में हुआ। ब्रिटिश भारत के लिए आवंटित 296 सीटों हेतु इस चुनाव में ब्रिटिश इस चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208 और मुस्लिम लीग को तिहत्तर तथा छोटे समूह व स्वतंत्र सदस्यों को 15 सीटें मिली। हालाँकि देसी रियासतों को आवंटित की गई 93 सीटें भर नहीं पाई, क्योंकि उन्होंने खुद को संविधान सभा से अलग रखने का निर्णय किया। यद्यपि संविधान सभा का चुनाव भारत के वयस्क मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं हुआ, तथापि इसमें प्रत्येक समुदाय हिंदू, मुस्लिम, सिख, पारसी, आंग्ल भारतीय, भारतीय ईसाई, अनुचित सूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों को जगह मिली। इनमें से महिलाएँ भी शामिल थीं। महात्मा गांधी के अपवाद को छोड़ दें तो सभा में उस समय भारत की सभी बड़ी हस्तियाँ शामिल थीं। संविधान सभा की कार्यप्रणाली। संविधान सभा की प्रमुख पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। मुस्लिम लीग ने बैठक को बहिष्कार किया और अलग पाकिस्तान की मांग पर बल दिया, इसलिए बैठक में केवल 211 सदस्यों ने हिस्सा लिया। फ्रांस की तरह इस सभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। उसी प्रकार डॉक्टर एच सी मुखर्जी तथा वी टी कृष्णामाचारी सभा के उपाध्यक्ष निर्वाचित हुए। दूसरे शब्दों में संविधान सभा के दो उपाध्यक्ष थे। उद्देश्य प्रस्ताव। 13 दिसंबर 1946 को पंडित नेहरू ने सभा में ऐतिहासिक उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। इसमें संवैधानिक संरचना के ढांचे एवं दर्शन की झलक थी। इसमें कहा गया कि पहला, यह संविधान सभा भारत को एक स्वतंत्र स्वप्रभु गणराज्य घोषित करती है।
तथा अपने भविष्य के प्रशासन को चलाने के लिए एक संविधान के निर्माण की घोषणा करती है। सेकंड, ब्रिटिश भारत में शामिल सभी क्षेत्र, भारतीय राज्यों में शामिल सभी क्षेत्र तथा भारत से बाहर के इस प्रकार के सभी क्षेत्र तथा वे अन्य क्षेत्र जो इसमें शामिल होना चाहेंगे, भारतीय संघ का हिस्सा होंगे। तीसरा, उक्त वर्णित सभी क्षेत्रों तथा उनकी सीमाओं का निर्धारण संविधान सभा द्वारा किया जाएगा तथा इसके लिए उपरांत के नियमों के अनुसार आदि वे चाहेंगे तो उनकी अवशिष्ट शक्तियाँ उनमें निहित रहेंगी तथा प्रशासन के संचालन के लिए भी वे सभी शक्तियाँ केवल उनको छोड़कर जो संघ में निहित होंगी, इन राज्यों को प्राप्त होंगी। प्रभु स्वतंत्र भारत की सभी शक्तियाँ एवं प्राधिकार इसके अभिन्न अंग तथा सरकार के अंग सभी का स्रोत भारत की जनता होगी। भारत के सभी लोगों के लिए न्याय, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक स्वतंत्रता एवं सुरक्षा, अवसर की समता, विधि के समक्ष समता, विचार एवं अभिव्यक्त विश्वास, भ्रमण, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता तथा लोक नैतिकता की स्थापना सुनिश्चित की जाएगी। अल्पसंख्यकों, पिछड़े वर्गों तथा जनजातीय क्षेत्रों के लोगों की सुरक्षा प्रदान की जाएगी। संघ की एकता, संघ की एकता को अक्षुण्ण बनाए रखा जाएगा तथा इसके भू क्षेत्र, समुद्र एवं वायु क्षेत्र को सब देश के न्याय एवं विविध के अनुरूप सुरक्षा प्रदान की जाएगी। इस प्राचीन रूप भूमि को विश्व में उसका अधिकार एवं उचित स्थान दिलाया जाएगा तथा विश्व शांति एवं मानव कल्याण को बढ़ावा देने के निमित्त उसके योगदान को सुनिश्चित किया जाएगा। इस प्रस्ताव को 22 जनवरी 1946 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया जाए गया। इसने संविधान के स्वरूप को काफ़ी हद तक प्रभावित किया। इसके परिवर्तित रूप से संविधान की प्रस्तावना बनी। स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा परिवर्तन। संविधान सभा से खुद को अलग रखने वाले देसी रियासतों के प्रतिनिधि धीरे धीरे इसमें शामिल होने लगे। 28 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को छह राज्यों के प्रतिनिधि सभा के सदस्य बन चुके थे। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के बंटवारे के लिए पेश की गई माउंट बेटन योजना को स्वीकार करने के बाद अन्य देसी रियासतों के जोरदार ज़्यादातर प्रतिनिधियों ने सभा में अपनी सीटें ग्रहण कर ली। भारतीय हिस्से की मुस्लिम लीग के सदस्य भी सभा में शामिल हो गए। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ने सभा की स्थिति में निम्न तीन परिवर्तन किए हैं। पहला, सभा को पूरी तरह से सप्रभु निकाय बनाया गया, जो स्वेच्छा से कोई भी संविधान बना सकती थी। इस अधिनियम ने सभा को ब्रिटिश संसद द्वारा भारत के संबंध बनाए गए किसी भी कानून को समाप्त करने अथवा बदलने का अधिकार दे दिया। सेकंड, संविधान सभा एक विधायिका भी बन गई। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो जो सभा सभा की दो अलग अलग काम सौंपे गए। इनमें से एक था स्वतंत्र भारत के संविधान बनाना और दूसरा था देश के लिए आम कानून लागू करना। इन दोनों कार्यों को अलग अलग दिन करना था। इस प्रकार संविधान सभा स्वतंत्र भारत की पहली संसद बनी। जब भी सभा की बैठक संविधान सभा के रूप में होती थी, इसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते और जो बैठक बतौर विधायिका होती थी, तब उसकी अध्यक्षता जी वी के मावलंकर करते थे। संविधान सभा 26 नवंबर 1949 तक इन दोनों रूपों में कार्य करती रही। इस समय तक संविधान निर्माण का कार्य पूरा हो चुका था। मुस्लिम लीग की सदस्य यानी पाकिस्तान में शामिल हो चुके क्षेत्रों में संबंध भारतीय संविधान सभा से अलग हो गए। इसकी वजह से सन 1946 में माउंटबेटन योजना के तहत तय की गई सदस्यों की कुल संख्या 389 सीटों की बजाय 299 तक आ गिरी। भारतीय प्रांतों यानी औपचारिक रूप से ब्रिटिश प्रांत की संख्या 296 से 229 और देसी रियासतों की संख्या 93 से 70 तक रह 70 तक कर दी गई। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राज्यवर सदस्यता का अध्यक्ष के अंत में तालिका संख्या 2.4 प्रस्तुत किया गया। अन्य कार्य संविधान के निर्माण और आम कानूनों को लागू करने के अलावा संविधान सभा के निम्न कार्य भी किए गए। इसने मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता स्थापन किया। इसमें 22 जुलाई जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। इसने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान को अपनाया। इसने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत को अपनाया। फिफ्थ, इसने 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के पहले राष्ट्रपति को रूप में चुना। दो साल ग्यारह माह और अड़तालीस दिनों में संविधान सभा की कुल ग्यारह बैठकें हुई। संविधान निर्माताओं ने लगभग साठ देशों के संविधानों का अवलोकन किया और इसके प्रारूप पर 114 दिनों तक विचार हुआ। संविधान के निर्माण में कुल चौंसठ लाख रुपए का खर्च आया। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। इसके बाद सभा ने 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में हुए आम चुनाव के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में काम किया। संविधान सभा की समितियाँ। संविधान सभा ने संविधान के निर्माण से संबंधित विभिन्न कार्यों को करने के लिए कई समितियाँ का गठन किया। इनमें से आठ बड़ी समितियाँ थीं तथा अन्य छोटी। इन समितियों के तथा इनके अध्यक्षों के नाम इस प्रकार हैं। बड़ी समितियाँ, पहला संघ शक्ति समिति जवाहरलाल नेहरू, संघीय संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल, प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। फिफ्थ, मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों एवं जनजातियों तथा बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए सलाहकार समिति परम परामर्शदाता समिति सरदार पटेल। इस समिति के अंतर्गत निम्नलिखित पाँच उप समितियाँ थी। पहला का मौलिक अधिकार उप समिति जे बी कृपलानी, अल्पसंख्यक उप समिति एस सी मुखर्जी। गा उत्तर पूर्व सीमांत जनजातीय क्षेत्र असम को छोड़कर तथा आंशिक रूप से छोड़े गए क्षेत्र के लिए उप समिति गोपीनाथ बरदोई। घा छोड़े एवं आंशिक रूप से छोड़े गए क्षेत्रों असम से सिंचित क्षेत्रों के अलावा के लिए उप समिति ए वी टक्कर। डी उत्तर पश्चिम फ्रंटियर जनजातीय क्षेत्र उप समिति। सिक्स्थ प्रक्रिया नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सातवां राज्यों के लिए समिति, राज्यों से समझौता करने वाली जवाहरलाल करने वाला जवाहरलाल नेहरू। आठवां संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। छोटी समितियाँ, वित्त एवं कर्मचारी समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्राप्तायक समिति अलादी कृष्णस्वामी, सदन समिति बी पट्टा बिसात्री मैया, कार्य संचालन समिति डॉक्टर के एम मुंशी, राष्ट्रध्वज संबंधी तथा समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संविधान सभा के कार्यों के लिए समिति जी वी मावलंकर, सर्वोच्च न्यायालय के लिए तदर्थ समिति एस वरदाचरी, मुख्य आयुक्तों के प्रांतों के लिए समिति बी पट्टा सीतारमैया, संघीय संविधान के लिए वित्तीय प्रावधानों संबंधी समिति नलिनी रंजन सरकार, जो कि सभा के सदस्य नहीं थे। भाषाई प्रांत आयोग एस के डॉर, जो कि सभा के सदस्य नहीं थे। प्रारूप संविधान की जाँच के लिए विशेष समिति जवाहरलाल नेहरू। प्रेस दीर्घा समिति उषानाथ सेन। नागरिकता पर तदर्थ समिति एस वरदाचारी। प्रारूप समिति संविधान सभा की सभी समितियों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थी प्रारूप समिति। इसका गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। यह वह समिति थी जिसे नए संविधान को प्रारूप तैयार करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई। इसमें सात सदस्य थे जिनके नाम थे इस प्रकार। पहला डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अध्यक्ष, S N Gopal Swami Iyengar, Alladi Krishnaswami Iyengar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, एन माधव राव, इन्होंने बी एल मित्र की जगह ली, इन्होंने स्वास्थ्य कारणों से त्याग पत्र दे दिया था। टी टी कृष्णमाचारी, इन्होंने सन उन्नीस सौ अड़तालीस में डी पी खेतान की मृत्यु के बाद उनकी जगह ली। विभिन्न समितियों के प्रस्ताव के विचार करने के बाद प्रारूप समिति ने भारत के संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया। इसे फरवरी 1948 में प्रकाशित किया गया। भारत के लोगों को इस प्रारूप पर चर्चा करने के लिए और संशोधनों का प्रस्ताव देने के लिए आठ माह का समय दिया गया। लोगों की शिकायतों की आलोचनाओं और सुझावों के परिप्रेक्ष्य के रूप में सीमित ने दूसरा तैयार किया, जिसे अक्टूबर 1948 में प्रकाशित किया गया। प्रारूप समिति ने अपना प्रारूप तैयार करने के लिए छः माह से कम का समय लिया। इस दौरान उनकी कुल कुल 141 बैठकें हुई। संविधान सभा में का प्रभाव में आना। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सभा में 4 नवंबर 1948 को संविधान का अंतिम प्रारूप पेश किया। इस बार संविधान पहली बार पढ़ा गया। सभा में इस पर पाँच दिन 9 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक आम चर्चा हुई। संविधान पर दूसरी बार 15 नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस से विचार होना शुरू हुआ। इसमें संविधान पर खंडवार विचार किया गया। यह कार्य सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक चला। इस अवधि में कम से कम सात हज़ार छः सौ तिरपन संशोधन प्रस्ताव आए, जिनमें से वास्तव में दो हज़ार चार सौ तिहत्तर पर ही चर्चा सभा में चर्चा हुई। संविधान पर तीसरी बार चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास में विचार हुआ। Doctor Bhimrao Ambedkar the constitution as settled by the assembly be pass प्रस्ताव पेश किया। संविधान के प्रारूप पर पेश इस प्रस्ताव को 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को पारित घोषित कर दिया गया और इस पर अध्यक्षों व सदस्यों के हस्ताक्षर लिए गए। सभा में कुल दो सौ निन्यानवे सदस्यों में से उस दिन केवल दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे, जिन्होंने संविधान पर हस्ताक्षर किए। संविधान की स्थापना, संविधान की प्रस्तावना 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को लेकर उस दिन रूप में किया गया, जिस दिन भारत के लोगों ने सभा में संविधान को अपनाया, लागू किया और वह स्वयं को संविधान सौंपा। 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास के अपनाए गए संविधान में प्रस्तावना तीन सौ पचानवे अनुच्छेद व आठ अनुसूचियाँ थी। प्रस्तावना को पूरे संविधान को लागू करने के बाद लागू किया गया। नए विधि मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सभा के संविधान के प्रारूप को रखा। उन्होंने सभा के कार्यकलापों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उन्होंने अपनी तर्कसंगत व प्रभावशाली दलीलों के लिए जाना जाता था। उन्होंने भारत के संविधान के पिता के रूप में पहचाना जाता है। इस महान लेखक, संविधान विशेषज्ञ, अनुसूचित जातियों के निर्विवाद नेता और भारत के संविधान प्रमुख शिल्पकार को आधुनिक मनु की संज्ञा दी जाती है।
संविधान का परिवर्तन। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को नागरिकता चुनाव तदर्थ संसद अस्थायी व परिवर्तनशील नियम तथा छोटे शीर्षक में जुड़े कुछ प्रावधान अनुच्छेद पाँच, छः, सात, आठ, नौ, साठ, तीन सौ चौबीस, तीन सौ छियासठ, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ उनहत्तर, तीन सौ अस्सी और तीन सौ अट्ठासी, तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ बानवे और तीन सौ तिरानवे स्वतः ही लागू हो गए। संविधान के शेष प्रावधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुए। इस दिन को संविधान की शुरुआत के दिन में रूप में देखा जाता है और इसे गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस संविधान, इस दिन को संविधान की शुरुआत के रूप में इसलिए चुना गया क्योंकि इसका अपना ऐतिहासिक महत्व है। इसी दिन 1930 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में चरित पारित हुए संकल्प के आधार पर पूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया था। संविधान की शुरुआत के साथ ही भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस और भारत शासन अधिनियम 1935 को समाप्त कर दिया गया। हालाँकि Abolition of Privy Council Jurisdiction Act उन्नीस सौ उनचास में लागू हुआ। संविधान सभा की आलोचना, आलोचकों के विभिन्न आधारों पर संविधान सभा का आलोचना किया। पहला, यह प्रतिनिधि निकाय नहीं था। आलोचकों ने दलीलें दी कि संविधान सभा प्रतिनिधि सभा नहीं थी क्योंकि इसके सदस्यों का चुनाव भारत के लोगों का वैश्विक मताधिकार पर नहीं हुआ था। संप्रभुता का अभाव, आलोचकों का यह कहना था कि संविधान सभा एक सप्रभु निकाय नहीं है क्योंकि इसका निर्माण ब्रिटिश सरकार के प्रस्तावों के आधार पर हुआ। यह भी कहा जाता है कि संविधान सभा अपनी बैठकों से पहले ब्रिटिश सरकार से इजाज़त लेती थी। तीसरा, समय की बर्बादी। आलोचकों के अनुसार संविधान सभा में इसके निर्माण में जरूरत से कहीं ज़्यादा समय ले लिया गया। उन्होंने कहा कि अमेरिका के संविधान निर्माताओं ने मात्र चार माह में अपना काम पूरा कर लिया। निजामुद्दीन अहमद संविधान सभा के सदस्य और ने इसके लिए अपनी अवमानना दर्शाने के लिए प्रारूप समिति हेतु एक नया नाम गढ़ा। उन्होंने इसे अपवहन समिति कहा। कांग्रेस का प्रभुत्व। आलोचकों का आरोप है कि संविधान सभा के कांग्रेसियों का प्रभुत्व था। ब्रिटेन के संविधान विशेषज्ञ ग्रैनविले ऑस्टिन की टिप्पणी है कि संविधान सभा का एक ही दलीय देश, एक दलीय निकाय और सभा ही कांग्रेस है और कांग्रेस ही भारत है। वकीलों और राजनीतिकों का प्रभुत्व। यह भी कहा जाता है कि संविधान सभा में वकीलों और नेताओं का बोलबाला था। उन्होंने कहा कि समाज के अन्य वर्गों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिला। उनके अनुसार संविधान के आकार और जटिल भाषा के पीछे यह मुख्य कारण था। हिंदुओं का प्रभुत्व। कुछ आलोचकों के अनुसार संविधान सभा में हिंदुओं का वर्चस्व था। लॉर्ड विंग्स विस्काउंट ने इसे हिंदुओं का एक निकाय कहा। इसी प्रकार विंस्टन चर्चिल ने टिप्पणी कहा कि संविधान सभा ने भारत के केवल एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व किया।
आवश्यक तथ्य, संविधान सभा द्वारा हाथी को प्रतीक के रूप में अपनाया गया। सर बी एन राव को संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। एच वी आर एंकर को संविधान सभा का सचिव नियुक्त किया गया। एल एन मुखर्जी को संविधान सभा का मुख्य प्रारूपकार या चीफ ड्राफ्टमैन नियुक्त किया गया था। प्रेम बहारी बिहारी नारायण राज रायजादा भारतीय संविधान के प्रमुख सुलेख या कैलीग्राफर के थे। मूल संविधान एक प्रवाहमय यानी इलेक्ट्रिक शैली में उनके द्वारा हस्तांतरित किया गया। मूल संस्करण का सौंदर्यीकरण तथा और सजावट शांति निकेतन के कलाकारों ने किया, जिनमें नंदलाल बोस और बिरहाउ राम मनोहर सिन्हा शामिल थे। मूल प्रस्तावना को प्रेम बिहारी नारायण राज यादा द्वारा हस्तालिखित एवं बिहर राम मोहन सिन्हा द्वारा ज्यामिति सौंदर्यीकृत एवं अलंकृत किया गया। मूल संविधान के हिंदी संस्करण को सुलेखन वसंत कृष्ण वैद्य द्वारा किया गया, जिसे नंदलाल बोस ने सुंदर ढंग से अलंकृत एवं ज्यामिति किया। भारत के संविधान इकतीस दिसंबर से उन्नीस सौ सैंतालीस का राज्यवर सदस्यता। पहला प्रांतीय प्रांतीय, इसमें पहले आता है तालिका 2.1 जो कि भारत के संविधान सभा 1946 में सीटों के आवंटन से संबंधित है, जिसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांत 292 सीटें, देशी रियासतें 93 और मुख्य आयुक्त के प्रांत 4, टोटल 389। सेकंड टेबल तालिका टू जो कि संविधान सभा के लिए हुए चुनाव के परिणाम जुलाई से अगस्त उन्नीस सौ छियालीस। कांग्रेस 208, मुस्लिम लीग 73, यूनियनिस्ट पार्टी एक, यूनियनिस्ट मुस्लिम एक, unionist scheduled caste one, Krishak Praja party one, scheduled caste federation one, Sikh one, communist party one, independence one, independence eight, कुल टू नाइन्टी सिक्स। संविधान सभा उन्नीस सौ छियालीस में समुदाय आधारित प्रतिनिधित्व टेबल तालिका 2.3, हिंदू 163, मुस्लिम 80, अनुसूचित जाति 31, ईसाई 6, पिछड़ी जनजातियाँ 6, सिख 4, एंग्लो इंडियन 3, पारसी 3, कुल 296। टेबल 2.4 तालिका 2.4 भारत के संविधान सभा में इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राज्यवार सदस्यता। पहला प्रांत यानी भारतीय प्रांत दो सौ उनतीस, पहला मद्रास सदस्यों की संख्या उनचास, बॉम्बे इक्कीस, पश्चिम बंगाल उन्नीस, संयुक्त प्रांत पचपन, पूर्वी पंजाब बारह, बिहार छत्तीस, मध्य प्रांत एवं बरार सत्रह, असम आठ, उड़ीसा नौ, दिल्ली एक।
अजमेर मेरवाड़ा एक, कुर्ग एक। भारतीय राज्य रियासतें सत्तर, अलवर एक, बड़ौदा तीन, भोपाल एक, बीकानेर एक, कोचिन एक, ग्वालियर चार, इंदौर एक, जयपुर तीन, जोधपुर दो, कोल्हापुर एक, कोटा एक, मयूरभंज एक, मैसूर सात, पटियाला दो, रेवा दो, त्रिवेंकेर छः, उदयपुर दो, सिक्किम एवं बरार कूर्ग समूह एक, त्रिपुरा मणिपुर एवं खासी राज्य समूह एक, उत्तर प्रदेश राज्य समूह एक, पूर्वी राज्य समूह तीन, मध्य भारत राज्य समूह तीन, पश्चिम भारत राज्य समूह चार, गुजरात राज्य समूह दो, दक्कन एवं मद्रास राज्य समूह दो, पंजाब राज्य समूह तीन, पूर्वी राज्य समूह वन चार, पूर्वी राज्य समूह वन थ्री, शेष राज्य समूह चार। तालिका टू पॉइंट फाइव जो बात करता है संविधान सभा के सत्र एक नज़र। पहला सत्र 9 से 23 दिसंबर 1946, दूसरा सत्र 20 से 25 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, तीसरा सत्र 28 अप्रैल 2 मई उन्नीस सौ सैंतालीस, चौथा सत्र 14 से इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, पांचवा सत्र 14 से 30 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छठा सत्र 27 जनवरी, सातवां सत्र सातवां सत्र 4 नवंबर 1948 से 8 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, आठवां सत्र 16 मई से 16 जून उन्नीस सौ उनचास, नौवां सत्र 30 जुलाई से 18 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, नौवां सत्र 30 जुलाई से 18 सितंबर, दसवां सत्र 6 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास, ग्यारहवां सत्र 14 से 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। Thanks for watching and sharing. Good bye.